Good morning students. Students, हम अपनी हिंदी की बुक का लेसन नंबर सत्रह रीड करेंगे। लेसन का नाम है प्यारा भारत। तो सभी स्टूडेंट्स ध्यान से देखें और समझें। ये देखिए स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम जैसे कि लेसन रीड करते हैं तो कठिन शब्द रीड करते हैं ना पहले, तो आज भी हम अपने कठिन शब्द रीड करेंगे। हिमालय, पर्वत, कोकिल, मातृभूमि, हरियाली, तैयार। ठीक है, हमारा लेसन का नाम है प्यारा भारत। हम इसमें भारत में जो जो चीज़ें हैं उनके बारे में जानेंगे कि भारत कैसा है। यही हिमालय सा पर्वत है, यही गंग की धारा है, यमुना लहराती है सुंदर, भारत कितना प्यारा है। हमारा देश कितना सुंदर है। यहीं पर हिमालय पर्वत है और गंगा की धारा भी बहती है, यमुना भी लहराती है और सुंदर भारत बहुत ही प्यारा है। फल फूलों से भरी भूमि, खेतों में हरियाली है, आमों की डाली पर बैठी गाती कोकिल काली है। फल फूलों से भूमि भरी हुई है और खेतों में चारों ओर हरियाली छाई हुई है। आमों की डाली पर बैठकर कोयल मधुर मीठे गीत गा रही है। इसी धर धरा ने पाल पोस कर तुमको बड़ा बनाया है, बच्चों नहीं भूलना तुमने अन्न यहीं का खाया है। इस धरती पर हम ही बड़े हुए हैं और हमें भारतवर्ष की धरती को कभी नहीं भूलना, क्योंकि हमने इसी भारत का अन्न खाया है। तुमने पानी पिया यहीं का, खेल मिट्टी में इसकी, जिस वायु में सांस ले रहे हैं यह प्यारे भारत की। हमने अपनी भारत भूमि पर खेल कर, मिट्टी में खेल कर बड़े हुए हैं और यहीं का पानी पिया है। हम इसी भारत की भूमि पर सांस ले रहे हैं और हमें अपने भारत को कभी नहीं भूलना है। नहीं भूलना मातृभूमि को जिसके हैं इतने उपकार, तन मन धन से सेवा करने को रहना हर दम तैयार। हमें अपनी मातृभूमि को कभी भी नहीं भूलना है और क्योंकि इस पर, इस मातृभूमि के हम सब पर उपकार हैं। तन मन धन से हमने इस अपनी मातृभूमि की सेवा करनी है और इसके लिए हमें अपना सब कुछ न्यौछावर करना पड़े तब भी हम इसकी रक्षा के लिए अपना तन मन धन वार देंगे। अपनी मातृभूमि भूमि की सेवा करने के लिए हरदम तैयार रहेंगे। तो स्टूडेंट्स, ये था हमारा लेसन नंबर सत्रह, प्यारा भारत। मुझे आशा है कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा ये लेसन और आपने इस कविता को अच्छे से याद भी करना है। ठीक है, ये एक कविता है जिसको आपने अच्छे से याद करना है। तो thank you students, have a nice day.